हेई गाईस आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आप इस टोक के अंदर इंट्राडे ट्रेडिंग कैसे करें आपको कुछ भी नहीं पता है तो ये वीडियो में आप लोगों के लिए बनेगे मैं आपको बताना वाला हूँ आप इस ठोक के अंदर इंट्राडे में शेर केसे खरीदे और बेचे ठीक है जिसे कि आप अच्छा खासा प्रोफिट कमा सकते हो डेली अगर अब तक आपने डीमेट अकाउन ओपन नहीं किया आप इस ठोक के अंदर तो आपको आई बटन में मैंने एक वीडियो की लिंक दी हुई है वो वीडियो जाके देख सकते हो कि कैसे डीमेट अकाउन ओपन करना है और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैंने दी हुई है जैसे ही आपका डीमेट अकाउन ओपन होता है आपके सामने इसा इंटरफेस आएगा फिर आपको सबसे पहले यहाँ पर नीचे अकाउंड में आना है अकाउंड में आने के बाद क्या गना है गाईस सबसे पहले आपको यहाँ पर फंड एड करना है ठीक है मैंने यहाँ पर fun already add किया हुआ है और यहाँ पर आपको दो mode देखने को मिलेगे तो आपको यहाँ पर 4 traders वाला mode select कर लेना है फिर इसके बाद आपको back आना है, back आने के बाद आपको यहाँ पर देखिए discover वाला option देखने को मिलेगा, इस पर आपको tape करना है जैसे आप इस पर tape करोगे तो यहाँ पर देखिए गाइस आपको उपर यहाँ पर search करने का option दिखाई दे रहा है, फिर उसके बाद यहाँ पर आपको nifty, 50 और nifty bank ठीक है, यहाँ पर आपको top company यह देखने को मिल चाहेगी, जिसमें आप trade कर सकते हो तो हम nifty 50 में tape करते हैं, और यहाँ पर देखिए, आपको chart देखने को मिल चाहेगा summary देखने को मिल चाहेगी, option change का option भी देखने को मिलेगा, लेकिन हम यह बात में चाहनेगे, लेकिन आपको यहाँ पर देखना है कि market कि price पर open होगा है, height क्या गई है, low क्या गई है, आपको यहाँ पर analyze करना है कि market आज कैसा चल रहा है, अगर आपको guys trading नहीं आती, तो आप investment मत करना, पहले trading सिखना ठीक है nifty 50 में यहाँ पर top 50 company आज जो इंडिया की है तो वो आपको यहाँ पर देखने को मिल चाहेगी अगर आप अलग से कोई company में intradale trading करना चाते हो, तो bake आओ, bake आने के बाद देखें, यहाँ पर search का option देख रखा है तो जिसमें भी आप trade करना चाते हो वो यहाँ पर आप search कर सकते हो फिलाल में आपको nifty 50 में trade के से खरीदना है और बेचना है, यह भी मैं बताऊंगा, live आपके साबने intradale trading करके बताऊंगा, आप इस टोक के अंदर तो यहाँ पर देखें गाईस हम यहाँ पर intradale trading एक order लगा आते हैं, जिसे tata skill पर मैं intradale trading करता हूँ, ठीक है, यह एक company है तो सबसे परेले मैं इस पर tape करता हूँ फिर यहाँ पर आपको analyze check करना है कि कितने लोग इसको buy कर रहे है कितने इसको sell कर रहे है यह सारा total आपको यहाँ पर देखना है कि market की news क्या है, यह सब पता करने के बात यहाँ आप investment करे तो better रहेगा, फिर यहाँ पर summary का option आ रहा है उपर की side फिर यहाँ पर आप चार्ड भी देख सकते हो इसका, कि market कितना उपर गया है और नीचे गया, ठीक है, यह चार्ड देख सकते हो फिर यहाँ पर आप timing भी set कर सकते हो जो candle की timing होती है फिर यहाँ पर indicators, candles सब आपको देखने को मिल चाएगा फिलाल हम इसको buy करने का सोच रहे तो summary पर आते और यहाँ पर देख यह buy का option दिया हुआ है आपको simple इस पर tape करना है tape करने के पास देखिए गाई सबसे पहले option आएगा quantity, कितनी quantity quantity आपको खरीदना है तो आप अपने according जितनी भी quantity लेना चाहते हो उतनी ले लेना, ठीक है अब suppose के मुझे एक quantity खरीदना है ऐसे example में video बना रहा हूँ इसलिए एक quantity मैं खरीद लेता हूँ अब यहाँ पर एक quantity डाल दी मैंने अब यहाँ पर market का option दिखाई दे रहा इसको बड़े जहां से समझना इस पर आप tape करोगे अब देखे, यहाँ पर market rate क्या चल रही है इतनी, ठीक है और मैं चाहता हूँ कि इसको मैं जब आय करू जब 145 पर आए तो जैसे ही मैं market price पर limit set करूँगा तो यह अगर 145 पर आता है ठीक है तो यह execute हो जाएगा अब यह 149 चल रहा है तो यह execute नहीं होगा pending में चला जाएगा तो इसका मतलब यह लेकिन हम market rate पर ही इसको खरीद लेते तो मैं market select करूँआ तो यहाँ पर देखे यह पर automatically market लिखा हुआ गया जो market की rate चल रही उसी पर आप खरीच सकते हो अब intraday trading में क्या होता है कि guys अगर यह price अगर उपर जाती है तो आपको profit होगा अगर यही price अगर नीचे आती तो आपको loss होगा ठीक है तो आपको जैसे ही profit होगा आप exit कर लेना ठीक है इसमें इसको ही intraday trading कहते है अब इसको market trade पर मैंने buy कर लिया है और एक बात का एको ध्यान रहे कि market साड़े 9 से साड़े 3 बज़े तक open होता है ठीक है तो अगर आपने सुबे को 10 बज़े share करीदा तो आपको 3.20 से पहले share को sell करना पड़ेगा नहीं तो यह automatically sell out हो जाएगा और कुछ extra charges भी लग जाएगे तो हो सके तो दोफेर की 3.20 पर आपको इसको sell करना है क्योंकि intraday का मतलब होता है कि आपको आज ही share को खरीदा है और आज ही बेजना है और यहाँ पर delivery का option देखने को मिल रहा है delivery का मतलब यह कि आप investment कर सकते हैं long term के लिए आप एक दो साल जीतना भी चाओ उतना आप long term के लिए investment कर सकते हैं तो इन दोनों में different यह फिलाल हम अब इस टो केंदर intraday trading सीकरे तो आपको intraday यहाँ पर select करना अब यहाँ पर stop loss का option देखने को मिलेगा यह हम आगे समझेगे यह हो चुका है तो आपको यहाँ पर charges भी देखने को मिल जाएगे कि कितना charges आपको लग रहा है और आपको बस share जो है trade buy कर लेना है तो review to buy order पर tape करना है आपको market rate पर हमने select कर लिया review के buy order पर tape करा फिर यहाँ पर write किया और submit order पर tape किया तो यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर नीचे portfolio पर जाना है फिर order खरीदने के बाद तो यहाँ पर आपको आपकी position दिख जाएगी और stop blows भी आपको यहाँ पर दिखाई देगा के market down जा रहा है या फिर up जा रहा है ठीक है आप यहाँ से देख सकते हो अब suppose के यहाँ पर 149 इसकी price चल रही है आपको profit कब होगा जब इसकी price 155 या फिर 200 तक भी जा सकती तो आप अंदासा नहीं लगा सकते हो आप इतना पिस्सा गमा सकते हो या फिर गवा सकते हो तो इसलिए सबसे पहले सीख लेना फिर आप investment करना या फिर ट्रेडिंग करना ठीक है इसको बेचने के लिए share पर टेप करना है अब मैं आपको live इसको sale करके बताऊंगा याद रहे कि 3-20 से पहले आपको sale out करना नहीं तो automatically ये sale हो चाएगा तो यहाँ पर आपको square off पर tape करना है इस पर tape करोगे कितनी quantity लीती है हमने एक लीती एक यहाँ पर आ चुकी है फिर यहाँ पर market rate select कर लिए और intraday पहले से selected है क्योंकि intraday में हमने trading की है तो यहाँ पर swipe to sale पर आप जैसे ही tape करोगे तो यह completely sale out हो चाएगा यह देखे complete हो चुका है और जो भी आपका profit है वो next day है आपके account में add हो चाएगा ठीक है तो ऐसे ही आप up stock के अंदर intraday trading कर सकते हो आपके आपको यह वीडियो पसंद आए होगी तो जादे जादे चैनल को subscribe वीडियो को like चुलो करना Thank you for watching this video